अमेरिकी हमले में इरान के कमांडर कासिम सुलेमानी के मारे जाने के बाद से दोनों देशों के बीच तनाव जा रही है इस बीच अमेरिका की राश्रपती टोनाल ट्रॉम्प ने दावा किया है कि सुलेमानी चार दूतावासों को निशाना बना रहा था ट्रम्प ने शुक्रवार को कहा कि इरानी कमांडर सुलेमानी चार अमेरिकी दूतावासों पर हमले की योजना बना रहा था ट्रॉम्प ने एक इंटर्वियों में दावा करते हुए कहा कि कासिम सुलेमानी अमेरीकी दुतावास के रावा दूसरे संगठनों पर भी बड़े हमले की योजना बना रहा था